आपको बता दे कि मामला बूलंद सहर के खुर्जा नगर कोटवाली छेत्र के कालिंदी कुंच कॉलोनी का है जहां एक पत्नी ने अपने आसिक के साथ मिलकर फिल्मी अंदाज में अपने पती हरेंद जो प्राइमरी स्कूल में सिक्षा मित्र था उसकी हत्या कर खौफनाग घ पुल्स ने एक सप्ता के भीतर घटना का सफल अनापरण करते हुए मृतक की पतनी वह उसके आसिक को ग्रफतार कर गहंद पूस्ताष की गई गहन पुस्ताज में मृतक की पत्नी और आसिक ने अपना जुर्म कुबूल किया मृतक हरेंद की पत्नी अपने पती को रास्ते से हटा अपने आसिक से साधी करना चाहती थी एक हरेंदर नाम के व्यक्ति थे जो की शुक्षा मित्रुत है उनकी मृत्यू हुई थी और उनकी पत्नी द्वारा परिवार जनों को ये जानकारी दी गई कि इनकी हाट अटैक से मौत हुई है और उसके बाद दासंसकार के लिए उनको ले जाये जा रहा था तबी अन्य परिवार जनों को कुछ शक हुआ कि इस पूरे घटना क्रम में संदे है उनको जिसके आधार पर बॉड़ी को पोस्गॉटम के लिए भेजा गया और उसके बाद फिर हमारी टीमे इसमें लगी कई लोगों से पूस्ताच की गई तो इसमें यह बात प्रकाश में कि मृतक की बतनि और या उसके एक साथी द्वारा इनकी हथ्या कर दिया गई पर फिर दच को यह लोगों आरौप से बचने के लिए लोगों को यह बताए कि हैट अिलियु से वित्यू हूँ हुई जब गहनता से पूस्ताच हुई तो यह तत्य प्रकाश में आये हैं जिसके आधार पर इन दोनों व्यक्तियों को गिरफ्तार कर लिया गया है जिसमें मृत्का के पत्नी और उसका साथी शामिल है इन दोनों को न्याई कवरक्षा में भेजा जागा है क्या पूस्ताच में हत्या कारण यह सामने आया है कि यह जो मृत्का की पत्नी है और यह व्यक्ति है इन दोनों के बीच में संबंध थे और इनका यह उद्देश था कि यह व्यक्ति अगर मर जाएगा तो इसके बाद यह दोनों साथ रहने लगी देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर